Hello everyone, welcome back to your own channel Qushyka Education. My name is Nidhi और आज हम अपना जो नेक्स्ट सेशन है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और इडियम एंड फ्रेजेस के लिए कंटिन्यू करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, जिसके अंदर आपको बताना है a person who is blamed for the wrong doings of others. मतलब एक पर्सन को हम जो दूसरा कुछ गलत कर देता है उसका ब्लेम उसके ऊपर आ जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो आपके पास ऑप्शन है फ्लेगमेटिक, बर्सर, स्केपगोट या फिर captor. A person who is blamed for the wrong doings of other, एक पर्सन जिस पे ब्लेम लग जाता है कुछ भी गलत करने का, उसको हम क्या बोलेंगे? स्केपगोट। ठीक है, सी जो ऑप्शन है हमारा करेक्ट है, मतलब किसी और का ब्लेम किसी और पर्सन पे लग जाता है तो वो क्या हो जाता है? स्केपगोट। ठीक है, फ्लेगमेटिक क्या होता है? फ्लेगमेटिक होता है सुस्त। ठीक है, फ्लेगमेटिक होता है सुस्त। पर्सन क्या होता है कि जो मैनेज करता है फाइनेंशियल अफेयर्स को कॉलेज में या फिर स्कूल वगैरह में, ठीक है, वो होता है बर्सर। और कैप्टर आपको पता है क्या होता है? कैप्चरिंग। ठीक है, कैदी बनाने वाला, उसको हम क्या बोलते हैं? कैप्टर। क्लियर, तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा हमारा, आंसर इज सी। नेक्स्ट है second one is something capable of being done, ऐसा कुछ जो हो सके, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे? टेनेबल, एक्सप्लिकेबल, फिजेबल या फिर प्रोबेबल। टेनेबल क्या होता है? टेनेबल होता है लायक, ठीक है, टेनेबल होता है लायक। उसके बाद है नेक्स्ट एक्सप्लिकेबल। एक्सप्लिकेबल क्या होता है? समझाने के योग्य, ठीक है, एक्सप्लिकेबल होता है समझाने के योग्य। उसके बाद है फिजेबल। फिजेबल क्या होता है कि ये फिजेबल है कि नहीं, वो होता है something capable of being done, जो संभव है, जो हो सकता है, ठीक है, संभव, ठीक है, मतलब जो आंसर होगा वो हमारा क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, ये तो हमें पता लग गया। और प्रोबेबल क्या होता है? संभावित, ये होता है प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड, हो भी सकता है, आशंका भी है इसके अंदर, ये क्या है? संभव है, जो पॉसिबल है। और संभावित क्या है कि हो सकता है, ठीक है, श्योर नहीं है, दोनों में फर्क है, संभव और संभावित में, फिजेबल और प्रोबेबल। तो जो सी ऑप्शन है आपका something capable of doing done, जो पॉसिबल है होना, जो संभव है, उसको हम बोलते हैं फिजेबल, सी ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं, the study of insects. Study of insects को क्या बोलेंगे? एटिमोलॉजी, एंटोमोलॉजी, जूलॉजी या फिर एंथ्रोपोलॉजी। काफ़ी सारे तो मैंने आपको कराई थी, कुछ रहते थे जो मैंने आपको बोला था कि हम जो अपना वो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है उसके अंदर कंप्लीट कर लेंगे, इसलिए मैंने कुछ छोड़े थे सिर्फ, क्योंकि उस दिन सिर्फ 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने किए थे। आज हमें क्या करने हैं, जो एक तो बच जाएगा वो आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में जो आपके प्रीवियस ईयर में रिपीट हुए वो ऐसे कंप्लीट होते रहेंगे। ठीक है, तो स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स क्या होता है? एटिमोलॉजी, एंटोमोलॉजी, जूलॉजी या फिर एंथ्रोपोलॉजी। जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है? ए, एटिमोलॉजी। ठीक है, जो स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, सॉरी एटिमोलॉजी नहीं, एंटोमोलॉजी। ठीक है, सिमिलर लग रही थी इसलिए। तो एटोमोलॉजी तो क्या है, हम पढ़े, हमने पढ़ा था जो वर्ड्स है उसकी हिस्ट्री के बारे में जाना, ठीक है, study of history for the जो वर्ड्स है या फिर लैंग्वेज है, भाषा या फिर शब्दों की हिस्ट्री के के इतिहास के बारे में पढ़ना, वो क्या होता है? एटोमोलॉजी। ठीक है, वर्ड्स या फिर लैंग्वेज यहाँ पे मैं आप लिख रही हूँ। ठीक है, एंटोमोलॉजी क्या हो जाता है? स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स हो जाता है। सिमिलर से है थोड़ा, तो आपको ध्यान रखना है। जूलॉजी आपको पता है जो जीव विज्ञान होता है वो क्या होता है? जूलॉजी होता है।
जीव विज्ञान। और एंथ्रोपोलॉजी क्या होता है? एंथ्रोपोलॉजी होता है जो मनुष्य की जो स्टडी करे, ठीक है, study of human history of जो हाँ मनुष्य जाति का जो विज्ञान होता है वो किसके अंदर आएगा? एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है। तो हमारा जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट है। क्लियर। नेक्स्ट है फोर्थ है action that is likely to make people very angry. ऐसे ऐसा एक्शन, ऐसा काम जिससे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिलाए जो इंसान को, वो क्या होगा? उसको हम क्या बोलेंगे? इन्फ्लेशनरी या फिर इन्फ्लेबल या फिर कमेंसरेबल या फिर इन्फ्लेमेटरी। बताइए। Action that is likely to make people very angry, जो बहुत ही गुस्सा दिला दे, तो ऐसे एक्शन को हम क्या बोलेंगे? इन्फ्लेशनरी किससे रिलेटेड है? इन्फ्लेशन से रिलेटेड है। जो इकोनॉमिक्स में इन्फ्लेशन होता है ना, ये उससे रिलेटेड है, ठीक है। महंगाई आप बोल सकते हो इसके आम शब्दों में, लेकिन इन्फ्लेशन इसका मतलब पूरा एक वो होता है, आ, मतलब कि भाई जिस तरीके से डिमांड है, किस तरीके से प्राइजेस चेंज हो रहे हैं, ठीक है, वो पूरा कॉन्सेप्ट होता है होता है इसका, ठीक है। इन्फ्लेमेबल क्या होता है? इन्फ्लेमेबल वो होता है मतलब इजीली कोई किसी चीज़ आग जो पकड़ ले, ठीक है ना, easily set on fire, easily set on fire, ठीक है। उसके बाद आता है कमेंसरेबल। कमेंसरेबल क्या होता है? मतलब जो सेम स्टैंडर्ड से हम मेजर करें किसी चीज़ को, वो क्या होता है? कमेंसरेबल। उसके बाद है डी ऑप्शन इन्फ्लेमेटरी। इन्फ्लेमेटरी क्या होता है? Action that is likely to make people angry, जो बहुत ज़्यादा क्रोधित या फिर गुस्सा दिला दे, ठीक है, वो क्या हो जाएगा यहाँ पे? इन्फ्लेमेटरी। मतलब जो डी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट होगा। Clear. Next is act of mercy killing. Mercy killing का जो एक्ट होता है उसको हम क्या बोलते हैं? सुसाइड, एंथेनेसिया या फिर इमोलेशन या फिर एसिफिक्सिएशन। बताइए। सुसाइड तो आपको पता है क्या होता है, आत्महत्या करना, ठीक है। और एक्ट ऑफ मर्सी किलिंग ये भी आपको नहीं सुना ही होगा, कॉमन सा वर्ड है, ऐसे ही कॉमन क्वेश्चंस आ जाते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ही पता नहीं कहाँ से आ जाएगा, सिंपल वर्ड्स भी बहुत बार आ जाते हैं, ठीक है। तो जो बी ऑप्शन है हमारा आंसर इज बी, ठीक है, एथोनेसिया, ठीक है, the act of mercy killing. Immolation क्या होता है? इमोलेशन होता है बलिदान कर लेना अपने आप को, जैसे किसी आप खुद को आग लगा लेते हो, ठीक है, इस तरीके से सेल्फ इमोलेशन उसको हम बोलते हैं, अपने आप को सेटिंग ऑन फायर, ठीक है, बलिदान बोल सकते हो यहाँ पे। एसिफिक्सेशन क्या होता है? जो कमी हो जाती है ऑक्सीजन की, ठीक है ना, शरीर के अंदर, तो डेफिशिएंट सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन वो क्या हो जाएगा? एसिफिक्सिएशन। क्लियर। नेक्स्ट वर्ड है sixth is people who belong to the same country, जो अपने ही कंट्री से, अपने ही देश के जो लोग हैं उनको हम क्या बोलेंगे? पेट्रॉइट्स, कॉमरेड्स, कंपेट्रॉइट्स या फिर नेटिव्स। बताइए। नेटिव्स तो हमने कल भी किया था वो कैब में। पेट्रॉइट्स क्या होते हैं? देशभक्त। पेट्रॉइट्स क्या होते हैं? देशभक्त। कॉमरेड्स क्या होते हैं? कॉमरेड्स भी मैंने आपको एक बार कराया था। कॉमरेड्स क्या होता है? कोई भी आपका कलीग है या फिर कोई भी आपके साथ में मेंबर है आपकी ऑर्गेनाइजेशन में कहीं भी, भी, ठीक है, तो वो क्या है? कॉमरेड है, ठीक है। उसके बाद है कॉम्पेट, ये यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो ये सी ही होगा, ठीक है। कंपेट्रॉइट्स, कंपेट्रॉइट्स क्या होते हैं? जो एक ही अपनी जो फेलो कंट्री के जो वो होते हैं, सिटीजन्स होते हैं, उसको हम बोलते हैं कंपेट्रॉइट्स। नेटिव्स आपको पता है जो मूल निवासी होते हैं, ठीक है, वो क्या हो जाए, जो आपका जहाँ इनहेबिटेंट जो है वो हो जाएगा नेटिव से रिलेटेड। तो आंसर जो सी है वो हमारा करेक्ट है। Clear. Next is a list of explanations of rare, technical और एब्सोलीट वर्ड्स। ऐसी लिस्ट मतलब ऐसे वर्ड्स आपके पास हैं जो बहुत ही रेयर हैं या टेक्निकल या ऑब्सोलीट हैं, एंटीक हैं, इस तरीके की जो वर्ड्स हैं उनकी लिस्ट को हम क्या बोलेंगे? डिक्शनरी, ग्लोसरी, लेक्सिकॉन या फिर कैटलॉग। डिक्शनरी आपको पता है क्या होती है, ठीक है। ग्लोसरी भी आपने देखा होगा, जो छोटे बच्चों की बुक्स होती हैं उसके अंदर जो डिफिकल्ट वर्ड्स होते हैं ना उनके मीनिंग चैप्टर के एंड में मिलेंगे, है ना, तो वही ग्लोसरी होता है, list of words explaining their meanings, ठीक है, वो क्या होता है? ग्लोसरी। लेक्सिकॉन, तो हमारा जो यहाँ आंसर हो जाएगा ना वो क्या हो जाएगा? सी लेक्सिकन, ठीक है, आंसर इज सी लेक्सिकन। क्या होता है? A list of explanations of rare, technical और ऑब्सोलीट वर्ड्स। जो डी ऑप्शन है कैटलॉग, कैटलॉग आपको पता होगा कंप्लीट लिस्ट होती है आइटम्स की, ठीक है। आप कोई भी आपका आइटम है जो भी आपको बाय करना है, सोल्ड करना है, उसका मतलब जो पूरा कैटलॉग हम प्रिपेयर करते हैं, लिस्ट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है underground place for storing wine और अदर प्रोविजंस। मतलब ऐसी अंडरग्राउंड जगह को हम क्या बोलेंगे जहाँ पे आप वाइन्स को स्टोर करते हो या फिर आ, कोई भी अदर प्रोविजंस है, मतलब सॉल्ट वगैरह को भी, ऐसी कोई भी आप किसी चीज़ को स्टोर कर रहे हो अंडरग्राउंड में, तो उसको क्या बोलेंगे? गराज बोलेंगे, सेलर, एटिक या फिर होल। देखो गराज और होल तो आपको पता है, गराज जहाँ पे आप अपना जो गराज होता है सिंपली गाड़ी वगैरह का, ठीक है, और होल आपको पता है क्या होता है। तो इन दो ऑप्शंस में सेलर और एटिक, सेलर और एटिक क्या होता है? सेलर क्या होता है? जो हमारा यहाँ पे आंसर होगा अभी बी ऑप्शन ही होगा। कोई भी आप अंडरग्राउंड प्लेस में आप स्टोर कर रहे हो वाइन्स को या फिर सॉल्ट वगैरह ऐसी चीज़ को, तो वो सेलर होता है। उसके बाद आता है एटिक। एटिक क्या होता है? एक रूम या स्पेस होता है just below the roof of the house. जो आपका घर की जो छत होती है ना, उसके नीचे एक छोटा सा जो स्पेस बच जाता है। जैसे आपके घरों में भी क्या होगा, जैसे जहाँ से सीढ़ियाँ होती हैं, अब तो खैर जैसे डबल स्टोरी काफ़ी ऐसे बिल्डिंग्स बनाने लग गए हैं, लेकिन जैसे नीचे आपका आपका फ्लोर है उसके ऊपर जहाँ से आपकी स्टेयर्स होती है तो थोड़ा सा स्पेस वहाँ पे होता है ना, तो वहाँ पे आप क्या करते हो, जो एक्स्ट्रा सामान है वो रख लेते हो, तो उसको आप एटिक बोल सकते हो। या फिर आपने दूसरी कंट्रीज में देखा होगा जैसे वुडन हाउसेस बनाते हैं तो ऊपर जो उसकी जो शेप होती है रूफ की वो इस तरीके से होती है। तो यहाँ पे आपका जो क्या होता है, जो पूरा हाउस है आपका बना होता है, तो इसके नीचे आपका जो ये स्पेस खाली होता है वो उसको स्टोरेज पर्पस के लिए यूज़ करते हैं, तो उसको हम एटिक बोल देते हैं। क्लियर? तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट होगा, cellar. Clear? Now next word is free somebody from blame, blame और गिल्ट। मतलब किसी को ब्लेम से मतलब दोष मुक्त करना आप बोल सकते हो। यहाँ पे कोई गिल्ट है, कोई ब्लेम है, उससे उसको मुक्त कर देना, दोष मुक्त करना। फ्री समबडी फ्रॉम ब्लेम और गिल्ट, उसको क्या बोलेंगे? एक्सक्यूज, रेप्रीमेंट, एक्सोनरेट या फिर एक्विट। एक्सक्यूज आपको पता है कोई भी बहाना, ठीक है। रेप्रीमेंट हम बहुत बार कर चुके हैं, रेप्रीमेंट बोल सकते हो, रिब्यूक आप बोल सकते हो, ठीक है, किसी को डांटना, ठीक है। उसके बाद है एक्सोनरेट, जो यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, सी एक्सोनरेट क्या होता है, दोष मुक्त, ठीक है, फ्री समबडी फ्रॉम ब्लेम और गिल्ट, आंसर इज सी. डी है एक्विट। एक्विट क्या होता है? एक्विट मतलब होता है बरी करना। एक्विट क्या होता है? बरी करना। ऑफिशियली आप कोर्ट से किसी को डिसाइड कर रहे हैं कि जो पर्सन है वो उसने कोई क्राइम नहीं किया है, तो वो होता है बेसिकली एक्विट, ठीक है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे हमारा करेक्ट होता है। लास्ट आपका वन वर्ड है one who does something for the first time, उसको क्या बोलेंगे जो पहली बार कोई चीज़ कर रहा है? लीडर, मॉडल, फॉररनर या फिर पायनियर। पायनियर आपका कोचिंग सेंटर्स भी आपने काफ़ी देखे होंगे, उसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है? देखो यही होता है one who does something for the first time, पहली बार जो कर रहा है, पहली बार आप स्टडी कर रहे हो या फिर ऐसी डेवलप, डेवलपमेंट अपने अंदर ला रहे हो पर्टिकुलर एरिया में, नॉलेज में, कल्चर में, किसी चीज़ में, तो वो क्या हो जाएगा? पायनियर हो जाएगा। तो डी ऑप्शन यहाँ पे हमारा करेक्ट होता है, ठीक है। लीडर और मॉडल तो आपको पता ही है क्या होता है। फॉररनर क्या होता है, एक तरीके से मतलब जो पर्सन है, person thing that can before and influence somebody something else, ठीक है, that is similar a sign of what is going to happen, clear. तो ये मतलब अग्रदूत आप बोल सकते हो सिंपली, वो होता है फॉररनर, अग्रदूत बोल सकते हो, या आगे मतलब क्या होने वाला है आ, आगे की देख के जो बता सकता है कि हाँ भाई इस तरीके इतना लॉजिकल माइंड हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर वो आपका क्या होगा, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ये हमारे कुछ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। अब हम चलते हैं Idioms एंड फ्रेजेस पे, जिसमें आपका फर्स्ट जो आपका ईडियम है वो है to be above board. To be above board का मीनिंग क्या होता है? To have a good height, to be honest in any business deal, to have no debts या फिर ट्राई टू बी ब्यूटीफुल। कोई अच्छी सी हाइट पे हो या फिर कोई ऑनेस्ट है अपनी बिजनेस डील्स में, ईमानदार है बहुत, या, या फिर बहुत दे, दे हैव नो डेप्ट्स, कोई आ, कर्ज नहीं है, या फिर try to be beautiful, beautiful लगने की जो कोशिश है। तो टू बी अबव बोर्ड का जो एग्जैक्ट आंसर है वो क्या होगा? To be honest in any business deal, मतलब जो बी ऑप्शन है वो हमारा यहाँ पे करेक्ट होता है। क्लियर। नेक्स्ट है ईडियम फ्रेज आपका to pick holes. To pick holes का मतलब क्या होगा? To find someone reason to quarrel, मतलब कारण ढूंढना, कोई वजह ढूंढना मतलब झगड़े के लिए या फिर आर्ग्यूमेंट करने के लिए। टू डिस्ट्रॉय समथिंग, कुछ चीज़ नष्ट कर देना। टू क्रिटिसाइज समवन, किसी की निंदा करना, क्रिटिसाइज करना, कमियाँ गलतियाँ निकालना, या फिर to cut some part of an item, किसी पार्ट किसी आइटम का कोई हिस्सा हटा देना, काट देना, ठीक है। तो टू, टू पिक होल्स का मतलब जो है, जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? C option, to criticise someone, ठीक है। किसी चीज़ में आप टू पिक होल्स, उसके अंदर कमियाँ निकाल रहे हो कि भाई उसका जो मतलब किसी तरीके से जो बैड थिंग्स हैं, जो वर्स्ट थिंग्स हैं, उन पे आप फोकस उस, आप दिला रहे हो ताकि वो चीज़ अच्छी ना दिखे, बैड दिखे, ठीक है, दैट सीम्स टू बैड। तो सी ऑप्शन यहाँ पे टू क्रिटिसाइज समवन हमारा एग्जैक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी। क्लियर। नेक्स्ट है to leave someone in the lurch. To, to leave someone in the lurch का मीनिंग क्या होगा बताइए। चार ऑप्शंस में से आपके पास फर्स्ट है to come to compromise with someone, किसी के साथ कंप्रोमाइज करना। Constant source of annoyance to someone, annoyance मतलब किसी को इरिटेट करना, अनोय करना, ठीक है। To put someone at ease, किसी को कंफर्ट लेवल पे ईजी ईज करना। To desert someone in his difficulties, difficulties में डेजर्ट मतलब क्या हो जाता है, अकेला छोड़ना, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? To leave someone in the lurch. तो आपको मीनिंग से ही थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा क्या होता है। किसी को आप जो मुश्किल वक्त है उस टाइम पे सपोर्ट नहीं कर रहे हो तो उसको हम क्या बोलेंगे, to leave someone in the lurch, to desert someone in his difficulties, ठीक है। मतलब to stop supporting when किसी को ज़्यादा आपकी ज़रूरत है। क्लियर? तो जो डी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट बनता है। Next is fourth is a black sheep. Black sheep क्या होता है? अनलकी पर्सन को हम बोलेंगे, या फिर ओड और डिसरेप्यूटेबल मेंबर जिसकी मतलब इतनी जो रेप्यूटेशन इतनी ना हो, ठीक है, ख़राब रेप्यूटेशन हो, कोई अगली पर्सन हो उसको बोलेंगे, या फिर a partner who takes no share of the profits, ऐसा पार्टनर जो प्रॉफिट्स में से कोई शेयर अपना ना ले। और ब्लैक शीप का मतलब क्या होगा? जो बी ऑप्शन है ओड और डिसरेप्यूटेबल मेंबर, ठीक है, वो किसी का भी कोई ग्रुप का मेंबर हो सकता है, स्पेशली आपकी कोई फैमिली का मेंबर हो सकता है, ठीक है, जिसकी आ, मतलब इतनी ज़्यादा रेपुटेशन ना हो। क्लियर? नेक्स्ट इज, मतलब यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है लॉयंस शेयर। लॉयन शेयर का मतलब क्या होगा? लुक एंग्रीली, गुस्से में देखना। मेजर शेयर जो लार्जेस्ट पार्ट है शेयर का वो, माइनर शेयर छोटा सा हिस्सा शेयर का, या फिर हर्ट ऑफ द प्रे, जो आपका प्रे है कोई शिकार है उसका हर्ट, ठीक है। लॉयन शेयर का मतलब क्या होगा? जो बी पार्ट है, ठीक है, लॉयन एक, एक अपने आप में एक बड़ा वर्ड है, ठीक है, तो वो देखो वो राजा है वो, ठीक है, लॉयन, तो जो बड़ा शेयर होगा ना वो आपको क्या होगा, मेजर शेयर जो होगा आपका लार्जेस्ट पार्ट जो होगा शेयर का वो करेक्ट आंसर होगा, उसको हम क्या बोलते हैं, लॉयन शेयर। तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट बनता है। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट ईडियम है आपका एट डेगर्स ड्रॉन। ये काफ़ी बार रिपीट हो जाता है, काफ़ी एग्जाम्स में रिपीट हो जाता है, ठीक है। एट डेगर्स ड्रॉन का मतलब क्या होता है? Real cause to be puzzled at enmity या फिर एट फ्रेंडिश। तो यहाँ पे रियल कोज कोई असल कारण है किसी चीज़ का, पजल्ड है, कंफ्यूजन है, शत्रुता है किसी के साथ, हॉस्टाइल नेचर है आपका, ठीक है, या फिर फ्रेंडशिप से रिलेटेड है। तो एट डैगर्स ड्रॉन का जो आंसर है वो क्या होगा? एट एनमाइटी, ठीक है, किसी के साथ शत्रुता हो, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारे यहाँ पे करेक्ट होता है। क्लियर? नेक्स्ट है a turn coat. A turn coat means क्या होता है? One who changes one's opinion और पार्टी, जो अपने अपने ओपिनियन बदल ले, अपनी पार्टी बदल ले। अ वेट कोट जो गीला कोट हो जाता है। पुअर मैन को हम बोलते हैं अ टर्न कोट, मतलब कोई गरीब आदमी है। अ मैन ऑफ प्रिंसिपल, तो किसको बोलेंगे? अ टर्न कोट। तो अ टर्न कोट मतलब क्या होता है? One who changes one's opinion और पार्टी, अपनी पार्टी को छोड़ के दूसरे में शामिल हो जाए, उसको हम क्या बोलते हैं? अ टर्न कोट, या फिर अपने ओपिनियंस चेंज कर ले, ठीक है। वही बात है, ओपिनियंस चेंज हो गई तभी तो पार्टी चेंज हुई है, ठीक है। तो जो ए ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट बनता है। क्लियर? नेक्स्ट है आपका eighth is baker's dozen. Baker's dozen क्या होता है? ट्वेल्व, टेन, थर्टीन, फिफ्टीन, कौन से नंबर को हम बेकर्स डजन बोलते हैं? बेकर्स डजन हम बोलते हैं थर्टीन नंबर को। बेकर्स डजन क्या होता है? थर्टीन। डजन क्या होता है? ट्वेल्व होता है। बेकर्स डजन क्या होता है? थर्टीन होता है। क्लियर? तो सी ऑप्शन हमारे यहाँ पे बनता है। नेक्स्ट है हमारा ninth is next to nothing. Next to nothing का मतलब क्या होगा? हार्डली एनीथिंग, कुछ मतलब ना के बराबर ही, टू प्रोड्यूस, या फिर विदाउट आंसर, कोई आंसर नहीं है, या फिर रिजेक्ट विदाउट कंसिडरेशन, बिना कंसिडर किए ही आपने उसको पहले ही रिजेक्ट कर दिया। नेक्स्ट टू नथिंग का मतलब क्या होगा? हार्डली एनीथिंग, मतलब नथिंग के करीब, नथिंग से भी आगे कुछ, नेक्स्ट टू नथिंग, तो वो क्या होगा? हार्डली एनीथिंग, कि कुछ है ही नहीं। क्लियर? तो जो ए ऑप्शन है हमारा यहाँ पे करेक्ट होता है।
नेक्स्ट इज लास्ट वन है लीन एंड मीन का मतलब क्या होता है? To destroy something, to create something, using only what is necessary, या फिर not afraid dangerous situations. To destroy something, कुछ डिस्ट्रॉय करना, नष्ट कर देना, या फिर कुछ बनाना, या फिर जो सिर्फ नेसेसरी है वही यूज़ करना, या फिर not afraid of dangerous situations, कोई बुरी आपके पास सिचुएशन आ जाती है तो उनसे डरना नहीं। लीन एंड मीन का मतलब क्या होगा? Using only what is necessary, ठीक है, मतलब जो ज़रूरत है सिर्फ उतना ही यूज़ करना, ठीक है। तो जो सी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट होता है। तो ये कुछ आज की आपकी Idioms, फ्रेसेस और, अ, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन थे। तो आपको पता है सैटरडे संडे आपकी कोई क्लास नहीं होगी, वो कैब की और जो आपकी वर्ब की क्लास है, अ, आपकी सिर्फ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ही होंगे सैटरडे संडे को। लेकिन संडे को कल आपका टेस्ट है तो उसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है। शाम को मतलब साढ़े छः बजे जो आपका हर संडे को एवरी संडे जो टेस्ट होता है वो ज़रूर होगा, तो उसके लिए प्रिपेयर रहें, अच्छे से रिवाइज़ करें। कोई भी डाउट है, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। लेक्चर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a great day.